गुड मॉनिंग, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में मेरा आज का नाइट स्टेज हो था बेश्ट और बेटा में था आज है 20 जन्वरी और आप सोच रहे होंगे कि कल का बीडियो मैंने इंड क्यों नहीं किया वीडियो बनाया लाश्ट में दिखाया नहीं कहां पर रुका था तो वीडियो मैंने खतम नहीं किया था आपको अभी बीच में बताऊंगा क्यों नहीं किया था तो आज का वीडियो बेश्टर बेटा से सुरू करते हैं और तिरुपती यहां से 245 किलोमीटर के आसपास डिस्टेंस है तो चलिए यहां से चलते हैं आगे कल्यानी थिएटर है जहां से मैं आसरम पे गया था और वहां कोई वीडियो नहीं बनाया मैंने कोई भी वीडियो नहीं बनाया और क्यों नहीं बनाया यह हम दो पहर में आ अंदर से गया था जो कि कल्यानी थीटर के पास सही आसरम का रास्ता था लगबागी एक किलिमीटर अंदर था यहां पर और अब मुझे इस्टेट पूरा जाना है तो चलिए आज का यात्रा हरार महादेव को नाम देकर चुरू करते हैं चलिए चलते आगे बाबा जी कहां बैठे हैं बाबा जी हमारे एकदम बीराने में बैठे हैं दर्सन कर लिए आप भी दर्सन कर लिए और देखें किस जगह पर है बाबा जी देख रहे हैं दूर दूर तक कोई घर नहीं बेलकुल संनाठा बीच में बाबा जी तो ऐसे ऐसे जगह पर भोले बाबा राते हैं तो अब दर्सन कर लिए हैं और इस रोट पर बहुत कमी घर और सब कुछ है तो आगे से दो रास्ता है मेरा कोई फिक्स नहीं है लांग भी पड़ेगा तो भी हो सकता है मैं रोट चेंज कर दू अपना क्योंकि यह रूट सिंगल है अच्छा नहीं लग रहा है पता निक्यों घर और कुछ नहीं है और गाड़ी भी बहुत कम चला है एकदम संनाठा पहाड के बीचो बीच इस सेखाग तो आठो जा रहा है और कुछ नहीं है कि चलते हैं सुबह असरम में जहां रुके थे वहाँ पर खाना खालिये और आपको बताना भूल गए कि आसरम का वीडियों कहीं नहीं मनायते हैं आसरम में हम पहुचे थे बाबाजी आसरम का लोकेसिन उनको बताए थे तो करने पर वहां पर गह थे और आश्रम भाई इतना सुन्दर था कि क्या बताया आपको वहां लोग बहुत प्यारे थे सब अच्छे से पूजा पाठ ध्यान मगन सब लोग थे तो मैं सोचा यह वीडियो फीडियो क्या बनाना अच्छा नहीं लग रहा था तो मैं उदर वीडि पूर्म वीला करके यहा से 27 किलो मिटर उधर ही टेंपल पर होगा वह भी बाबा जी ने भी बोला था तो अभी होई नहीं से दूर है थोड़ा से इदर खाना खा चुका है सुबह का तो थोड़ा साँ अंगूर लिये दाइट के साहँ में खा रहे है इस voted अंगूर केशांक एस तरह कुछ लोकेसें में उदर केला का पूरक खेती है उदर केला का पूरक खेती है और चना का और इस तरह से लोकेशन है सिंगल रोड है उदर पहाड़ी है पुरी पहाड़ी मेरे दोनों साइड से चल लाई राइट में भी है और लेट में भी है आपको लेट वाला बहुत दूर दिखने रहा होगा तो मैं पहाड के बीच में चल ला हूँ, कापी सुन्दा लोकेशन है, आप साथ देखी सकते हैं कितना अच्छा लोकेशन है, तो अभी मैं ऐसे ही चलूँगा, और कृपती बारा जी दर्शन करेंगा, तो अभी लगबग सिंगली रोड रहेगा, उसके बाद फिर मैं हाइव तो पुरम वीला के आगे से मैं तो रास्ता है, एक वेलोर और बदवेल, तो वेलोर वाला थोड़ा लांग पर रहा है, बदवेल सौट है, तो देखते हैं कौन सा रास्ता अच्छा रहेगा, अब आज जो नाइट इस्टे करेंगे, उसके बाद से फिर देखेंगे, तो थ फिर से पहाड फारेष्ट इस्टार्ट हो गया, I think 10 km तक का सायथ फारेष्ट है, क्लियर नहीं है, बाबा जी बोले थे बीच में 10 km तक का फारेष्ट मिलेगा, सायथ यही है, चलिए निकलते हैं सफर, कैसा है यह सफर, मन्जिलो, कीना है कोई खड़ प्रकासम डिश्टी की स्टार्ट हो गया है, और ऐसा कुछ लोकेशन है, काफी खुबसूरत विलेज यह इदर, तो चलिए, अभी आया है, अब तो चलते हैं पैदल, उसके बाद आगी मिलते हैं आप से अभी पूर्मा विला लगबख सेवन किलोमेटर बचा है, जहां पे बाबाजी बात किया है टेंपल पे, तो उधर ही इस्टे लेंगे, तब तक भाई लोग मिल गए रास्ते में, तो भाई लोग से बात करके बहुत ही अच्छा लगा, इसमें भाई को हिंदी आता है, अच्छा लगा, तो चलिए भाई लोग से बात करके फिर आगे आप से मिलते हैं, मैं इधर रुग गया हूँ, भाई लोग से मिलके थोड़ा आगया हूँ, लगबख 2 किलिमीटर, तो मैं बहुत जगह ऐसा देखा, वीडियो नहीं बना पाया कहीं, तो इधर मुझे लेना चाहिए, हमारे तरब, हमारे तरब जो बैल वाला पर्था हो खतम हो चुका, इधर देखिए, अभी बहुत जगह मैंने देखा, यहाँ पर जो खेत की जुताई होती है, वो बैल से अभी भी कर रहे हैं सब, और हमारे यहाँ सब खतम हो चुका है, तो यहाँ थोड़ पर आपसे मिलते हैं, आज का नाइट इस्टे अपना पेट्रोल पंप हो रहा है, और जैसे आपको बताया था कि मैं मंदिर पर टेंपल पर रुखने के लिए, तो इधर मैं टेंट लगा के रुखा हूँ, तो आज ज़्यादा मैं बात नहीं करूँगा, तवियत नहीं सही तो फिर बस गुटनाइट, बाइ-बाइ, टेक केर